सुशान सिंग मामले में रिया को आरोपी करार देते हुए एक महीने जेल में रखा गया था जेल से रिया होने के बाद रिया ने बदला लेने की ठान ली है और सुशान की बहनों पर जूटे आरोप लगाते हुए सुशान सिंग राजपूत सुसाइड मामले की जान जारी है और सीबिया इसकी तफ्तीश में लगी हुई है सुशान की मौत का पता लगाने के लिए उनकी बहनों ने भी दिन रात एक कर दिया है मगर सुशान की बहने भी एक मुसीवत में फस्ती नजर आ रही है दरसल रिया चकरवर्ती ने सितंबर महीने में सुशान की बहनों के खिलाफ F.I.R. दर्च कर आई थी और आरोप लगाया था कि बहनों ने सुशान को बिना किसी डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के दवाईयां थी जिसकी वज़ा से सुशान को पैनिक अटेक आया था मुंबई पुलस ने रिया की दर्च की गई F.I.R. की कौपी C.B.I. को सौपी थी अब सुशान की बहनों को इस बात का डर है कि C.B.I. उन्हें कभी भी गिरफतार कर सकती है इसलिए उन्होंने बॉम्बे हाई कोट से गुजारिश की है कि इसकी सुनवाई जल्द से जल्द की जाए सुशान की बहनों का कहना है रिया ने जो F.I.R. दर्च की है उस मामले में C.B.I. उनके खिलाफ एक्शन ले सकती है और उन्हें गिरफतार भी किया जा सकता है इस वज़ा से प्रियंका और मीतु ने बॉम्बे हाई कोट में पेटिशन फाइल की है कि उनकी सुनवाई जल्द से जल्द कर दी जाए सुशान की दोनों बहने चाहती है कि इस से पहले की रिया द्वारा दर्ज की गई इस मामले में रिया चकरवर्ती ने भी पलटवार करते हुए बॉम्बे हाई कोट से गजारिश की है कि सुशान की बहनों ने जो FIR रद करने की याचिका कोट में दाखिल की है उसे खारिस कर दिया जाए और दोनों बहनों के खिलाफ एक्शिल लिया जाए दोनों तरफ से जोर आजमाईश जारी है अब कोट की तरफ से इस मामले पर क्या फैसला लिया जाता है इसका इंतजार करना होगा सुशान सिंग मामले में करीब एक महीना जेल में रहने के बाद साथ अक्टूबर को रिया चकरवर्ती को बॉंबे हाई कोट से जमानत मिल गई थी और अब वो इसका बदला लेने के लिए उनकी बहनों पर जूठे आरोप लगाने में पीछे नहीं हट रही है इस मामले पर सुनवाई की अगली तारीख 4 नवंबर को तै की गई है क्योंकि CBI और मुंबई पुलस में अपना अपना हलफ नामा दाखिल करने के लिए समय मांगा है और CBI राजपूत के पिता केके सिंग की उस शिकायत की भी जाँच कर रही है जिसमें उन्होंने रिया पर उनके बेटे को आत्मा हत्या के लिए मजबूर करने का आरोप लगाया है रिया चक्रवर्तिया अपने गुस्से का शिकार सुशान्त की बेहनों को बना रही है पर रिया की कर्तूतों पर परदा नहीं डाला चासकता है कि उन्होंने हर जगह जूट का सहारा लेकर अपना पला जाड़ लिया पर अब भी NCB और CBI की नज़र रिया पर है और जल्द ही इस बात का खुलासा हो जाएगा कि रिया आरोपी हैं अपना गुनाह किसी और के मत्थे मरना रिया की चाल को कामयाब नहीं करेगा अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो को नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमार साथ चुर्णे के लिए शुक्रिया